Next question. Question says a charge particle mass m and charge q moves along x-axis with velocity v. Uh, when it passes through origin, it enters a region having uniform electric field of minus E j cap, uh, which extends to, uh, extends up to x is equal to d. Equation of path of electron in the region x greater than d क्या होगी? Now <clears throat> ये सवाल है, सवाल आसान है लेकिन लंबा जाएगा। इस सवाल में आपको Mathematics की थोड़ी सी नॉलेज चाहिए और ग्राफ थ्योरी में जो हमने पढ़ा है वो चीज़ चाहिए, बट सवाल लंबा है और मैं हमेशा कहता आया हूँ कि एग्जाम स्टार्ट होने के पहले पाँच सात मिनट में प्रीव्यू करें और ये आपको पता होना चाहिए कि कौन से सवाल आपका एक्स्ट्रा टाइम लेंगे, तो ये चार पाँच मिनट मिनिमम आपका ले जाएगा, हो सकता है थोड़ा ज़्यादा टाइम भी लग जाए। इसको मैं एक एक चीज़ एक्सप्लेन करके बताता हूँ। ऑलराइट, सो सिनेरियो ये है कि ये अपना एक रीजन है, उस रीजन में एक पार्टिकल यहाँ पे लेट्स से ये आपका ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है, यहाँ पे आपका पार्टिकल एंटर किया है with the velocity v। Alright, so यहाँ पे जो पार्टिकल है वो एंटर किया है, अ, we not velocity से, और इसको आप कह सकते हैं एक्स डायरेक्शन में उसकी velocity है। ये रीजन है जिसकी विड्थ है आपकी, अ, डी, और यहाँ पे electric field है minus E J cap. Minus का मतलब ये है कि आपकी electric field इस डायरेक्शन में है। Now due to this electric field उसकी हॉरिजॉन्टल velocity और वर्टिकल, अ, या जे डायरेक्शन में उसकी क्योंकि, अ, अ, electric field या फोर्स लगेगा, उसकी वजह से ये पार्टिकल आपका यहाँ पे इस रीजन में एक प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा। इस पॉइंट पे आने के बाद क्योंकि इस रीजन के बाद electric field नहीं है, ये आपका स्ट्रेट लाइन मोशन करेगा। हमें बताना है स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन क्या होगी। ना स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन जब देखेंगे तो y is equal to M x plus c वाली टर्म आपकी यहाँ पे आएगी। हमें m और c की वैल्यू पता करनी है, ये आपका, आ, बेसिकली सवाल है। राइट, अब यहाँ पे कुछ, आ, बेसिक चीज़ें ये हैं, तो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि यहाँ पे जो अपना फोर्स लगेगा चार्ज पार्टिकल पे, तो फोर्स होएगा आपका minus Q E, J cap, और एक्सेलरेशन जो आएगा वो वाई डायरेक्शन में होएगा, उसको आप लिख सकते हैं Q E divided by M J direction में ये आपका एक्सेलरेशन आएगा। Now due to this, यहाँ से यहाँ जो पार्टिकल मूव करेगा, क्योंकि वो पार्टिकल एक्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है, उसमें डायरेक्शन में आपका कोई हॉरिजॉन्टल, uh, एक्सेलरेशन नहीं है, तो यहाँ से यहाँ जाने का जो टाइम होएगा S is equal to U T से हम लिख सकते हैं, time T will be equal to total distance travel D divided by जो आपकी एक्स डायरेक्शन में velocity है we not. तो ये आपकी इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू, ये दोनों काम आने वाली है हमें। राइट, तो जब पार्टिकल इस लोकेशन पे पहुंचेगा उसकी एक आपकी we x velocity होगी जो कि सेम रहेगी, और इस डायरेक्शन में एक वी, वाई डायरेक्शन में आपकी, वाई velocity की कोई वैल्यू होगी। नाउ अब अगर इसको एंगल को हम थीटा डिनोट कर दें, लेट्स से हम इस एंगल को अगर थीटा कहते हैं, तो यहाँ पे आपकी जो वी वाई की वैल्यू आएगी वाई डायरेक्शन में, उसको हम, u plus A T use करके लिख सकते हैं V Y is equal to, आपकी initial velocity zero plus acceleration आपका आ गया minus Q E divided by M Multiplied by time taken t, t की ये वैल्यू डाल देंगे तो आपकी वेलोसिटी आ गई minus Q E divided by m multiplied by D divided by V naught. ये आपकी वेलोसिटी हो गई। Let's call this equation number 3। ये आपकी वाई डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी। नाउ, uh, इस जगह पे अगर हम इसका टेन थीटा लिखने लगेंगे, uh, डायरेक्शन के लिए, जो कि आपका स्लोप भी देगा, सो इसको लिख लेते हैं स्लोप। uh, ये स्लोप एग्जैक्ट ये वाला स्लोप आएगा जो यहाँ पे आपका स्लोप m है। सो टेन थीटा इसको हम लिख सकते हैं V Y divided by V X. Now V Y जो है वो ये है, so it will be minus Q E D divided by M V naught multiplied by V X. V X की वैल्यू है वन बाय वी नॉट। तो ये आपका, uh, स्लोप, uh, टेन थीटा हो गया। तो इसकी जो वैल्यू आ गई, आपका स्लोप आ गया, uh, ये आ गया minus Q E, uh, D divided by M V naught का square. Alright, let's call this equation number 4। ये अभी अपने को हैंडी होने वाला है। ये आपका स्लोप आ गया, इसको यहाँ पे हम बाद में फिट इन कर देंगे। नाउ अब ज़रूरत रह गई ये अपने को सी निकालने की। नाउ इस सी के लिए हम करेंगे, अ, अगर आप इस पॉइंट पे नोटिस करें तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होंगे, अगर इसको हम ज़ीरो कॉमा ज़ीरो कह रहे हैं तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आएंगे आपके D comma minus Y naught, ठीक है। सो यहाँ पे, अ, ये वाई नॉट से ड्रॉप होएगा और ये एक्स आपने, अ, ट्रेवल किया एक्स डायरेक्शन में, डी वैल्यू ट्रेवल किए, तो ये आपके कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे आएंगे। इनकी वैल्यू हम बाद में इस इक्वेशन में डाल देंगे सी की वैल्यू निकालने के लिए। पहले वाई नॉट निकालते हैं। सो नाउ इस वाई नॉट के लिए हमें करना पड़ेगा, इस वाई नॉट के लिए हम यूज़ करेंगे S is equal to U T plus half A T square. इसको हम यूज़ करेंगे अपने टी डायरे-, इसमें, वाई डायरेक्शन में। तो वाई डायरेक्शन में जो आपकी वैल्यू आई है उसको वाई नॉट कह रहे हैं। अच्छा, यहाँ वाई नॉट पे मैं साइन नहीं रख रहा हूँ बिकॉज ये अपने आप नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी। अगर हमने इस पर प्रॉपर साइन, अ, अ, इक्वेशन में यूज़ किया तो अपने आप इसकी वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी। So this will be equal to 0 plus half, acceleration जो है वो है अपना, कहाँ गया था एक्सेलेरेशन, ये रहा, minus Q E, divided by M multiplied by T square, T square का मतलब इसका स्क्वायर, और D square divided by V naught का स्क्वायर। तो आपकी जो वाई नॉट की वैल्यू है वो आ गई minus Q E D square divided by M V naught का स्क्वायर। ये आपकी वी नॉट, वाई नॉट की वैल्यू हो गई। नाउ इस इक्वेशन में अगर ये सारी कंडीशन डाल देंगे हम तो y is equal to M X plus C से, तो इस पॉइंट पे, अ, जब इक्वेशन आप, अ, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन लिख रहे हैं तो ये, अ, इसके लिए इसको सेटिस्फाई करेगा। सो विच मीन्स, अ, यहाँ पे हम लिखेंगे y, y की जगह यहाँ पे रखा, अब हम c की वैल्यू निकालना चाह रहे हैं, ऑलराइट। सो इसको लिखा minus Q E D square divided by M V naught का square, y is equal to m, m यानी कि आपका स्लोप, ये आया minus Q E, D M V square D divided by M V naught का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय एक्स। अच्छा, एक्स की वैल्यू जो आएगी, uh, this will be D एक्स की वैल्यू इस लोकेशन पे डी है, प्लस सी। इसको अगर हम इधर ले आएंगे, एक मिनट, इसमें कुछ हमने मिस कर दिया, यहाँ पे टू मिस कर दिया हमने, सो डोंट मिस ये वाला, सो ये टू आएगा इस जगह पे, राइट। सो जब इसको इधर ले आएंगे तो ये भी डी स्क्वायर है, प्लस हो गया, विच इम्प्लाइज आपकी सी की जो वैल्यू आ जाएगी वो हो जाएगी Q E D square divided by two M V naught का स्क्वायर। ये आपकी सी की वैल्यू आ गई। बस यहाँ पे प्लग इन करके अपना फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। सो जो आपका फाइनल रिजल्ट आएगा वो आएगा, इक्वेशन जो आएगी y is equal to m, m का मतलब ये हो गया minus Q E D square divided by m V naught का स्क्वायर इंटू एक्स, और उसके बाद आ जाएगा plus Q E D square divided by M V naught का स्क्वायर। ठीक है, इस एक मिनट, इस वाले में आ, ये सी की जो वैल्यू आई है, हाँ ये ठीक है, इसमें से अगर हम ये कॉमन ले लें तो अपने जो y की फाइनल रिजल्ट बन जाएगा ये बनेगा q E D square, एक मिनट यहाँ पे डी स्क्वायर नहीं है, ठीक है, ये मैंने गलत लिख दिया था, तो डी स्क्वायर नहीं है, Q E D divided by M V naught अगर हमने कॉमन ले लिया तो अंदर ये बचेगा माइनस साइन के साथ, ये बचेगा d by two minus x. So this will be our final equation. So based on this हम कह सकते हैं अपने जो चार ऑप्शन है उसमें option number one would be the right answer.